NMC update, NMC update, NMC update, हर जगह यही न्यूज़ की NMC update आ चुका है, राइट? जो वीडियोस देखे वहां पे यही सारे बोल रहे कि NMC update आ चुका है, लेटेस्ट NMC update 2024 के लिए वो भी। तो ये सारे जो वीडियोस है, ये सारे जो न्यूज़ आर्टिकल्स है, अगर आप अभी गूगल में डालो तो सबसे पहला सजेशन आपको यही देगा कि NMC latest update for NEET 2024। तो बच्चों को बहुत ज़्यादा मतलब इतना कंफ्यूज करके रखा है ना मीडिया वालों ने, प्लस यूट्यूबर्स ने, कि बच्चों को अब पता ही नहीं चलता कि कौन सच है और कौन झूठ है। Because there are so many fake news, fake news articles, fake videos. And YouTubers को क्या करना है, अब यूट्यूबर्स को खाली चाहिए views, because this is the peak period जहाँ पर वो अच्छा खासा व्यूज़ ले सकते हैं, अच्छी खासी ऑडियंस बिल्ड कर सकते हैं। पर ये सब लॉन्ग पिक्चर के लिए अच्छी चीज़ नहीं है, बिकॉज ये सबसे उनका तो फ़ायदा हो रहा है पर आपका बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है। So don't fall in this trap. And असली क्या है, असली न्यूज़ क्या है, असली अपडेट क्या है, वो मैं आज के वीडियो में एकदम आपको रियलिटी चेक देने वाली हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखना, 1.5x पे लगा दो, पर वीडियो को एंड तक देखना, पूरी क्लैरिटी के साथ जाइए। आप वीडियो जब देख लोगे ना, आपको लगेगा कि ठीक है मैम, मतलब दिल को तसल्ली मिलेगी कि हाँ ठीक है, इतने सारे वीडियोस देख लिए, इतने सारे न्यूज़ आर्टिकल्स देख लिए गूगल में, पूरा माथा फिर गया होगा आपका। पर अब शांत हो जाओ, बिकॉज अभी अगले सिर्फ 2-3 मिनट में मैं ज़्यादा आपका वक्त नहीं लूँगी, बिकॉज आई नो कि my students are working hard, right. अभी के टाइम पे हमें मेहनत करनी है, हमें पढ़ना है। हम ये सब जो टाइम पास चल रहा है ना यूट्यूब में, गूगल में, ये सब जो न्यूज़ आर्टिकल्स के पीछे, फेक न्यूज़ के पीछे मत पड़िए, ठीक है। तो बस हमें खाली 2 मिनट, मुझे खाली 2 मिनट दीजिए, मैं आपका सारा कन्फ्यूजन अभी चुटकी में आपका सब क्लियर कर दूंगी, ठीक है। तो अगर मैं गूगल में जाऊँ, मैंने तो अभी गूगल में डाला, मुझे सबसे पहला यही न्यूज़ आर्टिकल मिला है जो कि ट्रस्टेड वेबसाइट है, right. ANI is a very trusted website. देखते हैं उनका क्या है न्यूज़ आर्टिकल में, क्या उन्होंने मेंशन किया है। उन्होंने देखो क्लियरली मेंशन किया है, NEET exam 2024 important changes and updates candidates must know, ठीक है। मतलब उन्होंने इतना साफ साफ लिखा है, इसका मतलब है कि मतलब कुछ तो रियलिटी होगा, कुछ तो एकदम सच्चा सच्चा उन्होंने लिखा होगा। देखते हैं, पढ़ते हैं क्या लिखा है। यहाँ पे उन्होंने बोला है सबसे पहले तो रिड्यूस सिलेबस है, कि रिड्यूस सिलेबस हुआ है तो वो तो हमें जानकारी है, राइट। रिड्यूस सिलेबस है, आ, हमें पता है कि कौन सी चीज़ आने वाली है, कौन सी चीज़ नहीं आने वाली। अगर आपको उसमें क्लैरिटी चाहिए तो मैं यहाँ पे आई बटन में डाल दूंगी, मैंने एक शॉर्ट्स भी बना दिया वहाँ पर, मैंने एकदम अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेन किया है, मैंने हाईलाइट कर दिया है कि कौन से टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं, कौन से टॉपिक्स आपको नहीं पढ़ने, ठीक है बच्चों। तो वहाँ पर जाके आप वहाँ पर देख सकते हो, ओके, ठीक है। तो ये पता है, non biology students can now be doctors, ये भी पता है, ये भी मैंने अपडेट वीडियो ऑलरेडी बना दिया है। तो जब भी ऐसे अपडेट्स आते हैं ना जो बच्चों को पता होने चाहिए, मैं NEET Rankplus चैनल पे सबसे पहला वीडियो आप लोगों के लिए बनाती हूँ, because I don't want to fall, uh, in any trap, ठीक है। अभी जो वक्त है वो बहुत सेंसिटिव वक्त है, बहुत सेंसिटिव टाइम है, हमें ये टाइम का एक एक सेकंड एकदम अच्छे से यूटिलाइज करना है। तो इसलिए आपको अगर ऑथेंटिक न्यूज़ चाहिए, ठीक है, वो ब्रेकिंग न्यूज़ नहीं, ऑथेंटिक न्यूज़ चाहिए, तो आप यहाँ पर आ जाइए, वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि बेल नोटिफिकेशन ऑन करना बहुत ज़रूरी है। आपको सारे अपडेट्स एंड न्यूज़, असली अपडेट्स एंड न्यूज़ यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये आपको पता है। फिर, फिर और क्या है, NMC has issued new guidelines, ठीक है। Ten plus two, ten plus two वाला भी पता है हमको कि ट्वेल्थ के बाद ही दे सकते हैं हम लोग, और biology या तो बायोटेक्नोलॉजी होना चाहिए। ओके, चलो ये सब पता है। अब नेक्स्ट आएंगे एथिक्स एंड इंटीग्रिटी। यहाँ पे दिख रहा है आपको एथिक्स एंड इंटीग्रिटी, ये लोग ने लिखा है कि new section will be added, मतलब अभी physics, chemistry, biology ये तीन पेपर्स तो दे ही रहे हो, राइट। अब उसके साथ साथ में वो लोग बोल रहे हैं, ये ए एन आई न्यूज़ वाले बोल रहे हैं कि हमारे, अ, इंटरनल सोर्सेज है और हमको अलग से ऐसे NMC ने बुला के बोला है कि, अ, ऐसा अलग से सेक्शन बनने वाला है एथिक्स एंड इंटीग्रिटी करके, बिकॉज, अ, डॉक्टर्स बनने वाले हैं तो हमें पता होनी चाहिए what should be ethics and integrity क्या होता है, थोड़ा दया भावना वाली चीज़ है कि नहीं आप में, वो सब भी चेक किया जाएगा। एंड, uh, उसके बाद में आपका मतलब, uh, एग्ज़ाम में सिलेक्शन करना है कि नहीं वो तय किया जाएगा with the help of this section which has to be added for NEET 2024, because यहाँ पे फर्स्ट ही लाइन में बोला था कि NEET 2024 के कैंडिडेट्स के लिए, अ, ये इन्फॉर्मेशन है, ये गाइडलाइंस है, तो ये ऐसा बोल रहे हैं। सबसे पहला यही कंट्रोवर्शियल पॉइंट है मेरे लिए, because this update is not yet given by NMC, ठीक है। NMC ने भी नहीं बोला, एनटीए ने भी नहीं बोला, क्योंकि मैं रेगुलरली ये दोनों की वेबसाइट चेक करती हूँ एंड आप लोगों को भी मैं यही सजेस्ट करूँगी कि आप ये सब fake news articles, uh, fake, uh, videos से बचें। और जो भी, जब भी आपको लगे ना, मैं ये नहीं बोल रही कि आप मेरे वीडियोस देखो, जब भी आपको कन्फ्यूजन, अ, ऐसा लगे कि, अ, इतना सारा भर दिया यूट्यूब में, सब बोल रहे कि NMC का नया अपडेट आया, नया सिलेबस चेंज हुआ, ncert बुक्स चेंज हो गई, कुछ भी अपडेट आए वो सबसे पहला जाता है बाय NMC, ठीक है। तो NMC की अपडेट अभी तक नहीं आई है, जो ये लोग, अ, क्लेम कर रहे हैं कि ऐसा सेक्शन ऐड होने वाला है, अभी तक तो ऐसी कोई भी न्यूज़ नहीं आई है। और अगर ये ऑथेंटिक होगी, अगर ये असली न्यूज़ होगी, तो NMC की वेबसाइट में सबसे पहला आएगा और सबसे पहला मैं भी वीडियो यहाँ पर बनाऊंगी, ठीक है। मैं अपने बच्चों को सबसे पहले पहला नोटिफाई करूंगी, ये मेरा वादा है। पर अभी तक नहीं आया है इस पे अपडेट, तो मैं इस पे, अ, मतलब मैं आपको यही सजेस्ट करूंगी कि आप भी इस पे विश्वास ना करें, ठीक है। तो ये हम पहले से इसका टेंशन लेना नहीं है, हमें नहीं लेना इसका tension, because it is not yet told by NMC, ठीक है।
नेक्स्ट है कि ठीक है, पैटर्न रिमेन्स द सेम, हमें पता है। फिर लैंग्वेज ऑप्शंस पता है कि मल्टीपल लैंग्वेजेस में नीट एग्ज़ाम कंडक्ट किया जाता है। फिर टाई ब्रेकिंग रूल, ठीक है, ये इसका भी मुझे कंट्रोवर्शियल पॉइंट लगता है बिकॉज यहाँ पे उन्होंने मेंशन किया है, आप समझते हो ना टाई ब्रेकिंग रूल मतलब कि अगर बहुत सारे बच्चों के एक ही स्कोर आ गए और मुझे रैंक अगर डिसाइड करना है तो तभी टाई ब्रेकिंग क्या रहेगा, मतलब कोई पैरामीटर होना चाहिए जिससे मुझे पता चले कि हाँ ठीक है मैं इसको रैंक वन कंसिडर करूँ या रैंक टू कंसिडर करूँ, समझ रहे हो ना, मतलब मार्क्स सेम है पर बाद में कैसे डिसाइड करेंगे। तो यहाँ पे पहले जो 2023 का एग्ज़ाम था और उससे पहले जो था ना, तभी जो एग्ज़ाम बॉडी कंडक्टिंग थी, मतलब कंडक्टिंग एग्ज़ाम बॉडी थी, उन्होंने बोला था कि the parameter by which we will decide is biology, मतलब biology में ज़्यादा मार्क्स आएंगे, उसके बाद में chemistry एंड उसके बाद में physics, समझ रहा है, मतलब अगर दोनों स्टूडेंट्स के biology के एग्जैक्ट सेम है, मार्क्स सेम है, तो फिर chemistry कंसिडर किया जाएगा, ठीक है, chemistry में भी एग्जैक्ट सेम है तो फिर physics कंसिडर किया जाएगा, समझ रहे हो। तो ऐसा ट्रेंड था पहले, पर अभी 2024 के लिए वो चेंज हो चुका था एंड इट वॉज एडेड कि सबसे पहला पैरामीटर विल बी physics, उसके बाद में chemistry एंड उसके बाद में biology, बिकॉज biology ईजी जाता है because we are NEET aspirants, तो हमको biology बहुत ही अच्छा लगता है। And to make it difficult they have decided ये साल से कि physics will be the deciding criteria. तो यहाँ पे अगेन उल्टा लिखा गया है, तो ये भी चीज़ गलत है, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग um, आप मत चलना बिकॉज ये दूसरी बात है जो गलत लिखी गई है। अब uh, दूसरा तो कुछ नहीं है, बस मुझे यही सब आपको कन्वे करना था because there was a lot of confusion and मुझे तो ये शॉकिंग ज़्यादा लगा कि ये न्यूज़ ऐसे न्यूज़ आर्टिकल्स को पढ़कर um, यूट्यूबर्स वीडियो बना रहे हैं, बिकॉज मैं यूट्यूबर्स वर्ड ज़्यादा यूज़ करना प्रेफर करूँगी as compare to educators, because educators या टीचर्स जो होते हैं वो अच्छे से रिसर्च करके वीडियो बनाते हैं, they don't just want views, right, उनको रिसर्च करके, क्योंकि उनको बच्चों की पड़ी होती है ज़्यादा, they value their students, right. तो जिन्होंने ऐसे ही डायरेक्टली वीडियो बना दिया है, I like I do not like that and मैं उनको रिक्वेस्ट करूँगी कि आप बच्चों के भावना के साथ ज़्यादा ना खेलें, ठीक है, बच्चों का टाइम वेस्ट मत करिए, बच्चों की जो मेंटल हेल्थ है उनसे आप uh, खेलिए ना, बिकॉज ये सबसे होता, हम रियलाइज़ नहीं कर पाते, पर काफ़ी सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो एकदम मेंटल ट्रॉमा से गुजर रहे होते हैं, uh, उनका जो जो कंडीशंस रहती है, ठीक है, वो ऐसे घरों में रहते हैं, ऐसी कंडीशंस होती है, लाइट का, मतलब लाइट का खर्चा नहीं उठा पा रहे, वाईफाई, वाईफाई छोड़ो, इंटरनेट की फैसिलिटी नहीं होती है, एकदम गांव से आए हुए रहते हैं, वो सब बच्चे भी NEET एग्ज़ाम को दे रहे हैं, राइट, उन, उसके लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। यहाँ पे 20 लाख स्टूडेंट्स प्रिपेयर कर रहे हैं, एमबीबीएस सीट्स केवल 1 लाख जितने हैं। तो इतना कंपटीशन है इस फील्ड में, और ऐसे फील्ड में अगर हम ऐसी fake news articles, fake news से पूरा वातावरण एकदम बिगाड़ दे, तो फिर इससे सिर्फ और सिर्फ स्टूडेंट्स का ही नुकसान होता है, राइट। सिर्फ बच्चों का नुकसान होता है, यहाँ पे टीचर्स या किसी और का नुकसान नहीं होता है, because they are earning their money, उनको कुछ आ, मतलब नहीं है आप लोगों से, पर आपको अभी अपना सोचना है, ठीक है बच्चों। आपको अब सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पे फोकस करना है। Don't get trapped into these false news and false news articles to be precise. Okay, so that was it. हम लोग देखिए, जैसे मैंने कहा आप लोग को कि हम NEET Rankplus जो टीम है, हम आप लोग का बहुत ज़्यादा सोचते हैं, ठीक है, and that is why we are planning a series जो कि शुरू हो रहा है from fourth of Feb and fourth of Feb से फोर्टीन्थ फेब, ठीक है, 10 दिन की सीरीज़ है। उसमें हम लोग सारे हाई वेटेज चैप्टर्स आपको करवाने वाले हैं, ठीक है। एक दिन में आपको चारों सेशंस मिलेंगे, physics भी होगा, chemistry भी होगा, जूलॉजी भी होगा एंड बॉटनी भी होगा। तो मैं जैसे जूलॉजी एडुकेटर हूँ तो मैं जूलॉजी लूँगी, वैसे दूसरे और 3 एडुकेटर्स होंगे। तो 10 दिन की सीरीज़ होगी, उसमें आपके हाई वेटेज चैप्टर्स हम कवर कर लेंगे, समझ रहे हो। तो जो होते हैं ना हाई वेटेज चैप्टर्स, जो एकदम ज़्यादा कवर करेंगे पूरा NEET एग्ज़ाम, तो वो NEET एग्ज़ाम आपकी मुट्ठी में हो जाएगा, because you will know the concepts of all the high weightage chapters. तो वो सीरीज़ में ज़-, ज़रूर जुड़िए, ठीक है। उसका एकदम डिटेल टाइम टेबल हमारे चैनल पे अवेलेबल हो जाएगा, कम्युनिटी पोस्ट पे अपडेटेड रहना, तो आ जाना सारे बच्चे, ठीक है। बस that was it, बस खुशियाँ मनाओ, हैप्पी हैप्पी रहो, ये सब, अ, झूठा झूठा न्यूज़ से आप बच के रहना, ठीक है। That was it for this video. Till then take care, bye everyone.